देश भर में 2019 लुकसभा चुनाव की लड़ाई तेज होती जा रही है। लुकसभा चुनाव 2019 की लड़ाई अब तेज होती जा रही है। नरेंद मोदी ने कहा कि कॉंग्रेस ने हिंदूों को आतंकवादी कहने का पाप किया है। इनको सजा देना जरूरी है। कॉंग्रेस ने हमारी 5000 साल पुरानी परंपरा के खिलाब शब्द कई है। इस देज के करोरों लोगों पर हिंदू आतंकवाद का दांग लगाने का प्रयास कॉंग्रेस ने ही किया है। आप मुझे बताईए। जब आपने हिंदू आतंकवाद सब्द सुना। आपको गहरी चोट पहुंचे थी कि नहीं पहुंचे थी। हजारों साल का इतिहास। हिंदू कभी आतंकवाद करें। ऐसी एग भी घटना है क्या। एग भी घटना है क्या। अरे अंग्रेज जैसे इतिहासकारों ने भी कभी हिंदू हिंसक हो सकता है। इस बात का जिक्र तक नहीं किया है। साथी पीएम मोधी ने रेली को सम्मोधित करती हुए कहा कि बोट बेंग की पॉलिटिक्स के लिए एंसीपी हो या कॉंग्रेज किसी भी हद तक जा सकती है। इस देश के करोडों लोग पर हिंदू आतंगवाद का दाग लगाने का प्रयास कॉंग्रेज नहीं किया है। आराष्ट में कॉंग्रेज और एंसीपी का गड़बंदन कुम्ब करण जैसा है। जब वो सत्ता में होते हैं तो 6-6 महिने के लिए सोते हैं। 6 महिने में कोई एक उड़ता है और जनता का पैसा खाकर फिर सोने चला जाता है। पहराल आप देखना है कि पीम मोदी का कॉंग्रेज पर हिंदुतु पर किया प्रहार कितना बड़ा प्रहार साबित होता है। और कॉंग्रेज इसका क्या जवाब देती है। लेकिन एक बार फिर चुनावी मोसम में पी-म का कॉंग्रेस पर हिंदूतु का प्रहार कितना बड़ा साबिद होता है कि आने वाला वक्त ही बताएगा नैशनल डेस्क टोटल नियूद लोक सभा चुनाव 2019 के लिए कॉंग्रेस कल मंगलवार को अपना घोश्रा पत्र चारी करेंगी कॉंग्रेस के वरिश नेता केसी वेडु गोपाल ने सुमबार को बयान जारी कर इसकी जानकारी दी है वने बताएगे कॉंग्रेस अधिक्ष राहूल गांधी दिल्ली स्थित पार्टी कारयाले में घोश्रा पत्र जारी करेंगे माना जा रहा है कि वोट्रों को रिजहाने के लिए कॉंग्रेस अपने घोश्रा पत्र में कई बड़े यलान कर सकती है कॉंग्रेस के इस घुश्रा पत्र में रोजगार, पर्यावरण और शहरी करण पर फोकस रहने वाला है लोगसभा चुनाओं को लिकर राजनितिक दलों की मुहीम रफ्तार पकड़ती जा रही है कॉंग्रेस इसे और धार देने जा रही है कॉंग्रेस मंगरवार को लोगसभा चुनाओं के लिए घोश्रा पत्र जारी करेगी कॉंग्रेस के वरिश नेता केसी वेडु गोपाल ने सोमवार को बयान जारी कर इसके जानकारी दी उनने बताये कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी दिल्ली इस्थित्र पार्टी कार्याले में घोश्रा पत्र जारी करेंगे ऐसे में सोत्रों से मिरी जानकारी के आधार पर माना जा रहा है कि कॉंग्रेस अपने मैनिफेस्टों में कई और बड़े अलान कर सकती है प्रत्येक नाग्रिक को इलाज के लिए अस्पताल जाने का उसर मिलेगा यह अन्डिये सरकार के आईश्मान भारत से अलग होगा शहरीक शेत्रों में रोजगार का अधिकार दिये जाने का वादा शहरी युवाओं के लिए रोजगार गारंटी का वादा चार हजार रुपए की नियुन्तम आय का वादा और इसे दस हजार रुपए तक बढ़ाने का आउसर दिया जा सकता है उच्छ सिक्षा का अधिकार भी घोश्रापत्र में शामिल हो सकता है न्याय पालिका में अनुसूची जाती, अनुसूची जन जाती, अन्य पिछला वर्ग और अल्प संख्यकों के उच्छ प्रत्निधित्व के प्रावधान का रास्ता खोलेगी दलित और OBC जो बेघर हैं, उनको मकान या आवासिय भूखंड देने का भी वादा मैनिफेस्टों में शामिल हो सकता है साथी कारेस्थलों पर उनके उत्पिणन को रोकने का भी वादा शामिल होगा स्टार्टप को बढ़ावा देने को लेकर भी पार्टी कोई वादा कर सकती है पानी और विजली के बिल पहुचाने, मीटर रीडिंग, छोटे नागरिक सेवा केंदर खोलने और संपत्ति करके संग्रे जैसी सेवाओं में सक्षित बेरोजगारों के लिए रोजगार का वादा मेनिफेस्टों में हो सकता है गेहूं और धान के लिए MSP में सुधार भी शामिल हो सकता है इसके साथ ही उन्होंने एक और अरान किया है यदि उनकी सरकार सत्ता में आती है तो वे एक साल के भीतर 22 लाग सरकारी नौकरिया देंगे उन्होंने अपने इस वाइदे को पूरा करने के लिए बकाइदा तारिख भी बताई है उन्होंने कहा है यदि उनकी पार्टी सत्ता में आई तो अगले 31 मार्श तक 22 लाग सरकारी नौकरियों के खाली पत भरे जाएंगे भेरहाल अब कल का इंतजार है कि वास्तों में कॉंग्रेस के मैनिफेस्टों में क्या होगा कॉंग्रेस सद्धिक्ष राहूल गांधी जिन्होंने न्याय योजना के बाद एक और बड़ा अलान किया है और अपने इस अलान में राहूल गांधी ने सरकार आने पर 22 लाग नौकरी देने की बाद कही है शुराती दिनों में चुनावी मुद्दों से दूर नजर आ रहा रहा रोजगार का मुद्दा अब वापस जगह बनाता दिखा है और इसे मुद्दा बना रहे हैं कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी जिनों ने न्याय योजना के बाद एक और बड़ा एलान किया है और अपने इस एलान में रहूल गांधी ने सरकार आने पर 22 लाग नौकरी देने की बाद कही है राहुल गांदी ने नरेंद्रों मोधी पर रोजगार देने में फेल होने का आरोफ लगाते हुए नौकरी का बड़ा एलान किया और कहा कि अगर केंद्रों में उनकी सरकार बनती है तो एक साल के अंदर 22 लाग सरकारी नौकरी दी जाएगी राहूल गांदी ने अपने वाइदे की साथ इसे पूरा करने की बकायदा तारिक भी बताई है राहूल ने कहा है कि उनकी पार्टी सब्ता में आई तो अंगले साल 31 मार्च तक 22 लाग सरकारी नौकरियों के पद भी दिये जाएंगे राहूल गांदी के इस वाइदे और एलान के पीछे एक वज़ा 2014 में मुदी द्वारा हर साल 2 करोड नौकरी देने के वाइदे से जोड़ कर देखा जा रहा है जिसमें उन्होंने लोगों को उनके शेहर में ही नौकरी देने का वाइदा किया था राहूल गांदी ये अच्छी तरह जानते हैं कि यूवा बेरोजगार है और सरकार अपने वाइदे को पूरा करने में सफल नहीं हो पाई है इसलिए उन्होंने अब 22 लाख नौकरी देने का वादा किया है मोधी सरकार को रोजगार के मुदे पर घेने वाले राहूल गांदी ने ये वादा लोकसवा चुनाफ के लिए होने वाले पहले चरण के मतदान से 10 दिन पहले किया है जो काफी मैत्वपून माना जा रहा है राहूल गांदी ने ये वादा एक ट्विट के जरीय किया राहूल ने अपने ट्विट में लिखा है कि मौजुदा वक्त में करीब 22 लाग सरकारी नौकरियों के लिए पत खाली है राहूल ने कहा कि अगर उनकी पार्टी सत्ता में आई तो 31 मार्च 2020 तक इन सभी पदों को भरा जाएगा हाल ही में राहूल गांदी ने नए बिजनस शुरू करने वाले युवाओ के लिए भी कई बड़े ऐलान किये थे आपको बता दें कि कॉंग्रिस अध्यक शुराउल गांदी देश के अलग-अलग राज्यों में लोकसभा चुनाव का प्रचार कर रहे हैं और हर मोर्चे पर मौजुदा केंदल सरकार को नाकाम बता रहे हैं और सिक्षा, स्वास्त, रोजगार, आदी मुद्दो पर सरकार को घेर भी रहे हैं अब वो अपनी रणनीती में कितने सफल होते हैं ये तो चुनावी नतीजों के बाद ही साफ हो पाएगा लेकिन फिलहाल तो दोनों तरफ से एक के बाद एक लोग लुभावन वाइदे हो रहे हैं और जनता खामोशी से सुन रही है क्योंकि उसे तो आदत हो चुकी है हर चुनाव में ऐसे वाइदे सुनने की और चुनाव की बाद भूलने की कॉंग्रिस अध्यक्ष राहूल गांधी उस्तरप्रदीश में अपने पारंपरिगड अमेठी के लावा केरल की वाइनाट संसदी सीट से चुनाव लर्णिंगे कॉंग्रिस अध्यक्ष राहूल गांधी उस्तरप्रदेश में अपने पारंपरिगड अमेठी के अलावा केरल की वाइनाट संसदी सीट से भी चुनाव लर्णिंगे पार्टी का कहना है कि राहूल ने प्रदेश एकाय के अनुरोद के बाद वाइनाट से लणने पर सेमती जटाई है इस फैसली को कॉंग्रिस की तरफ से दच्छिन भारत खासकर केरल में अपने जराधार को मजबूत करने के प्रयास के तौर पर देखा जा रहा है वाइनाट केरल में इस्तित है लेकिन वो तमिल लाडू और करनाटक से भी गिरा हुआ है एक तरह से तीन दच्छिनी राज्यों का त्रिकोनी जंक्षन है वाइनाट सीट वाइनाट सीट 2009 में अस्तित्व में आई वाइनाट के अंतरगरत साथ विदान सबा सीटे हैं जो की तीन जिलो वाइनाट, कोजी कोड और मलापुरम में फैली है ये साथ विदान सबा सीटे मनन्थावडी, काल पेटा, सुल्तान बथेरी, तिरुवाम बाडी, निलामबूर, बांडू, अनाड है पिछले दो लोगसबा चुनाव में कॉंग्रिस का कबजा है, 2009 के लोगसबा चुनाव में कॉंग्रिस के M.I. शानवास ने इस सीट पर जीत हासल की थी उन्होंने CPI उम्मीदवार M. रहमतुल्ला को हराया था शानवास का निधर हो चुका है, वो केरल कॉंग्रिस की कारेकारे अध्यक्ष थे बीजेपी इस चुनाव में चौते नंबर जबकि N.C.P. तीसरे स्थान पर रही थी 2014 की लोगसबा चुनाव में भी शानवास को जीत मिली इस बार उनके सामने C.P.I. उम्मीदवार सत्यन मोकेरी मैदान में थे लेकिन उन्हें जीत नहीं मिली हाला कि मोकेरी शानवास को 3,77,035 जब की मोकेरी को 3,56,165 वोट मिले थे जीत का अंतर 20,000 मतों का था बीजेपी तीसरे नंबर पर रही थी पी रस्मिलात ने 80,752 वोट हासल किये थे पिछले दो लोगसवाचनाव को आधार माने तो साफ है कि कॉंग्रिस की राह आसान नहीं रहने वाली बीजेपी का जराधार बड़ा है जो की वोट में दिखाई दे रहा है 2009 में जहां बीजेपी चोथी स्थान पर रही थी तो वहीं 2014 की लोगसवाचनाव में बीजेपी तीसरे स्थान पर रही देखना होगा कि क्या राहूल गांधी सीट पर कॉंग्रिस की हैट्रिक लगवाने में सफल होंगे या नहीं स्पेशल डेस्क टोटल न्यूज वो कौन है और अभी कहा है इस रिपोर्ट में देखिए साल था 2005 कॉंग्रिस के सरकार बने एक साल ही हुआ था उसी दौरान एक कम उम्र का लड़का जिसकी उम्र महज 20 से 25 साल रही होगी वरिष्ट कॉंग्रिसी नेता और उस समय के प्रधानमंद्री मनमोहन सिंग का जबरदस्थ विरोध करता है नारे बाजी करता है काले जंडे दिखाता है तो सोचिए वो आज कहा होगा और क्या कर रहा होगा तो जनाब अब वो नौजवान कॉंग्रिस में ही एक एहम जिम्मिदारी निभा रहा है राहुल गांधी के भाशन लिख रहा है प्रेंका गांधी को कहा और कब रैली करनी है ये सलाह दे रहा है दरसल अब वो कॉंग्रिस में राजनितिक सलाहकार बन चुका है इनका नाम है संदीप सिंग जो जेन्यों में पढ़े और वहीं रहते हुए लेफ्ट संगठन आईसा की बैनरतले 2007 में हुई चात्रसंग का चुनाव रड़े और अध्यक्षपत पर जीत भी दर्च की और अब कॉंग्रिस में रणितिकार के तौर पर काम कर रहे हैं हलाकि संदीप सिंग को अभी कॉंग्रिस अध्यक्ष के राजनितिक सलाहकार का पदनाम नहीं मिला है पर उनके भाषन आजकल वही लिखते हैं और माना जाता है कि गड़ बंधन के मुद्धो पर भी वो राहुल को सलाह देते हैं और यही वज़य थी कि अब राहुल को अपनी बहन कॉंग्रिस महासचिव प्रेंका गांधी को उत्तर प्रदेश में गाइट करनी के जरुत होई तो उन्होंने एक बार फिर संदीप सिंग को चुना और तभी से वो राज्य में प्रेंका की दौरें के साथ हैं और कहा तो ये जा रहा है कि सारा काम वही समाहल रही हैं यही नहीं प्रेंका गांधी के रोट्षू और चुनावी कैमपेन में भी संदीप सिंग उनके साथ हैं और प्रेंका गांधी के साथ साथ यात्रा भी कर रही हैं ये बात किसी को नहीं पता कि संदीब सिंग कैसे राहूल गांधी की नजरों में आए और कैसे इतने खास बन गए लेकिन कहा ऐसा जाता है कि 2017 के आस पास से ही संदीब सिंग राहूल गांधी के करीब नजर आने लगे थी संदीप सिंग ने जेनियों में और आइसा में रहते हुई लोग लुभावन भाषन और नारेबाजी की कला सीखी थी अब राहुल गांधी और प्रेंका के भाषन लिखते समय वो इसी कौशल को काम में ला रही होंगे राजनतिक जानकार और कॉंग्रिस को शुरुवात से देखते आए लोग ये मानते हैं कि एतिहासिक रूप से कॉंग्रिस की विचारधारा वामपंथी जुकाव वाली रही है और वो इंद्रागानी काल के शुरुवाती दिरू में सरवादिक सपश्ट थी और इसी रुजहान की वजह से कॉंग्रिस दे बैंकों और कोईला खदानों का राश्ट्रे करण किया था और घरीबी हटाओ कॉंग्रिस का नारा बन गया था लेकिन वक्त बदलता रहा वक्त के साथ साथ कॉंग्रिस भी बदलती रही और बदलती रही उसकी सोच और विचारधारा और ये देखी 1990 की दश्रक में जब कॉंग्रिस ने उदारी करण को अपना कर आर्थिक दक्षनपंद की रहा पकड़ ली बहराल अब ये तो भविश्य ही बताएगा कि कॉंग्रिस के शीर्ष नेताओं के हालिया बयान पार्टी के अपनी जड़ों की और लोटने की निशानी है या ये मात्र संदीप सिंग के प्रभाव का परिणाम है लेकिन फिलाल तो कॉंग्रिस सभी को एक जुट करने में और अपनी खोई जमीन वापस पाने में लगी हुई है इलेक्शन डिस्क टोटल न्यूज सरकारी अधिकारी को धमकाना केंजरी मंत्री और बीज़पी के वरिष्ट नेता अश्वनी चौबे को महंगा पड़ गया पुलिस ने इस सरकारी कारे में बाधर डालने आ मरियादित भाषय का प्रियोग करने और आचार सहिता का उलंगन करने के आरोप में अश्वनी चौबे और बीज़पी नेता राणा प्रताप सिंग समेट 150 लोगों के खलार 5 पीसी के कई धाराओ के तहट F.I.R. दर्ज की है जानकारी के मताबिक अश्वनी चौबे के काफिले में तीन दर्जन से भी जादा कारिया थी जब इसको लेकर स्थानिये SDM के उपाध्यक्ष ने कारवाई करनी चाही तो अश्वनी चौबे उनसे उलज गए दोनों के बीद जुबानी जंग भी हुई मिली जानकारी के मताबिक अश्वनी चौबे समेट 150 BJP कार्यकरताओं के खलाव सरकारी अधिकारी के काम में बाधा पहुचाने को लेकर प्राथमिक दर्ज कराई गई अब उनके खलाव चौनाव आयोग संग्यान ले सकता है दरसल ये पूरा मामला 30 मार्च का है जो भारते जंतापार्टी के उमीदवार और केंडरे मंप्री अश्वनी चौबे ने बेहार के बकसर में लोगसभा चौनाव 2019 के मद्दी नजर चौनाव आचार सहिता का ना सर्फ उलंगन किया बल्कि अधिकारी से बकसर लूकी भी की श्वनिवार को चौनावी कारिक्रे में जाते वक जब आचार सहिता का उलंगन करने पर बकसर के SGM ने उनके काफेले को रोका तो कींदे मंद्री अश्वनी कुमार चौबे बौखला गय और चौबे ने अधिकारी से कहा कि किसका अधिश है जिसके बाद अश्वनी चौबे केहने लगे ये गाड़ी मेरी है हमत है तो जेल भीजो चलो जेल भीजो तमाशा करते हैं आप लोग बरहाल अब देखना है कि चुनावायग और कोट इस मामले पर क्या संग्या लेता है National Desk, Total News अंतरिक्ष की दुनिया में भारत लगातार इतिहास रचा जा रहा है हाल ही में भारत ने अंतरिक्ष की दुनिया में एक नया इतिहास रचा था जब भारत में स्पेस में एक मूविंग सेटलाइट को मारने का सफल परिक्षण किया था और ऐसा करने वाला भारत अमेरिका, रूस और चीन के बाद दुनिया का चौथा देश बना था अब इसरों ने एक बार फिर नया कीर्तिमान इस्थाफित किया है आज इसरों ने PSLV यानि की भारतिय रॉकेट पोलर सेटलाइट लॉंच वेहिकल द्वारा Electronic Intelligence उपग्रेह EMSET का प्रक्षे पड़ किया अंतरिक्ष की दुनिया में भारत लगतार इतिहास रचता जा रहा है हाल ही में भारत ने अंतरिक्ष की दुनिया में एक नया इतिहास रचा था जब भारत ने इस्पेस में एक moving satellite को मारने का सफल परिक्षर किया था और ऐसा करने वाला भारत, अमेरिका, रूस और चीन के बाद दुनिया का चौथा देश बन गया था अब इसरों ने एक बार फिर नया की रितिमान इस्थाफित किया है आंदर प्रदेश के श्रीहरी कोटा से आज सुबा नौ बजकर 27 मिनट पर PSLV यानी भारतिये रॉकेट पोलर सेटलाइट लॉंच भीकल दौारा Electronic Intelligence उपग्रे MSET का प्रचेपर किया MSET का प्रचेपर DRDO के लिए किया जा रहा है और दुश्मन पर नजर रखने के लिहास से भी MSET काफी एहम है MSET के साथ PSLV रॉकेट तीसरे पक्ष के 28 उग्रहों को ले गिया है और अपने तीन अलग-अलग कक्षों में नई प्रध्योगी की का प्रदशन भी करेगा ISRO के अनुसार रॉकेट पहले 436 किलोग्राम के MSET को 449 किलो मीटर के कक्ष में स्थापित करेगा ISRO का ये प्रचेपर सफल हुआ है 28 उग्रहों को ले कर गया PSLV ने और्बिट में प्रवेश किर लिया है बतारे कि एक महीने के अंदर अंतरिक्ष में भारत की ये दूसरी बड़ी सफलता है इससे पहले इस रोने अंतरिक्ष की दुनिया में एक नया इतिहास रचा था जब भारत ने स्पेस में एक मूविंग सैटलाइट को मारने का सफल परिक्षर किया था और इस सफलता का एलान देश के प्रधानमदी नरेन मोदी ने किया था आज की एंटी सैटलाइट एसेट बिसाइल भारत की सुरक्षा की दुरुस्ति से और भारत की विकास यात्रा के दुरुस्ति से देश को एक नई मजबूती देगा इसरो के अध्यक्ष के सिवान की मुताबिक ये हमारे लिए विशेश मिशन है हम चार स्ट्रेप ओन मॉटर्स के साथ एक पीसल भी रॉकिट का इस्तिमाल करेंगे इसके अलावा पहली बार हम तीन अलग-अलग उचाई पर रॉकिट के जरिये और्बिट में इस्थावित करने की कोशिश कर रहे हैं ऐसा पहली बार हुआ है जब इस रो ने आम लोगों के लिए इस लॉंच को खोला है आज करीब एक हजार लोगों ने इस द्रश्चे को लाइट देखा है दुनिया में अभी तक अमेरिकी एजनसी नासा ही ऐसा करती थी जब वे आम लोगों के लिए इस तरह के प्रक्षेपड को खुला रखती थी एमिसेट सुरक्षा की नजरिये से भी भारत के लिए बहुत एहम है क्योंकि इसे इसरु और डियाडियों ने मिलकर बनाया है और इसका खास मकसद पाकिस्तान की सीमा पर अलेक्ट्रोनिक या किसी तरह की मानवी गतिविदी पर नजर रखना है यानि बॉर्डर पर ये उग्रे रडार और रहनसर पर निगा रखेगा न सिर्व मानवी ये बलकी संचार से जुड़ी किसी भी तरह की गतिविदी पर नजर रखने के लिए इस उग्रे का इस्तमाल हो सकेगा स्पेशल डैस्क टोटल नियूस आरवियाई दोरा रेट किट की उमीदों और विदेशी बाजारों से बिल रहे सखरात्मक संकेतों कासर भारतिय बाजार पर भी देखने को विला है और शेर बाजार ने जोरदार उच्छाल लिया और इसका नतीजा यह हुआ कि कारोबारी सब्ताह के पहले ही दिन शेर बाजार ने 49,000 के रेकॉर्ड इस्तर को पार कर लिया RBI द्वारा रेट कट की उम्मीदों और विदेश बाजारों से मिल रहे सखरात्मक संकेतों का असर भारतिय बाजार पर भी देखने को मिला और शेर बाजार ने जोरदार उच्छाल लिया और इसका नतीजा ये हुआ कि कारोबारी सफता के पहले ही दिन शेर बाजार ने 49,000 के रेकॉर्ड इस्तर को पार कर लिया मुंबई स्टॉक एक्स्चेंज का 30 शेरों वाला संबेदी सूचकांग सेंसेक्स 185 दसवलव 97 अंकों की तेजी के साथ 3858 पर खुला और शेर बाजार में जोरदार खरीदारी के कारण बाजार ने तुरंत 49,000 की उचाई को पार कर लिया नेशनल स्टॉक एक्स्चेंज का निफ्टी ने भी जोरदार तेजी आई ये मॉमिंटम बरकरार रहेगा उसके बाद इलेक्शन्स पे हम लोग जाएंगे लेकिन फिलाल ऐसा लग रहा है कि आपने दिखाए कि फॉर्इन पॉर्टफोलो इंवेस्टर्स ने लगातार खरीदी कई है और और उसका रिजन यह है कि यूएस फेट का जो लेंग्वेज रहा है वो यह रहा है कि इतने होकिश नहीं होंगे और इतने रेट हाइक जो उम अर्थिक गद्विदियों को बढ़ावा देने के लिए रिजर्ब बैंक की ओर से ब्याजदरों में कटोती किये जाने के अनुमान से निवेशक उससाहित बताए जा रही है इसके साथ ही दूसरी बड़ी बजा सकारत्मक विदेशी संकेतों और घरेलू मुद्रा में आई मजबूती से भी बाजार को सपोर्ट मिला है और जोधार लिवाली देखी जा रही है सुबा करीबन 10 बजे 335 अंकों के उचाल के साथ सेंसेक्स 49,000 के इस्तर पर पहुँचा तो निफ्टी वी रिकॉर्ड उचाई के करीबन 11,700 के पार कारुबार कर रहा था पता दें कि 9 अगस्त 2018 को सेंसेक्स पहली बार 38,000 के पार गया था बाजार में तेजी की एहम बजा धातू बाहन और वित्तिय कंपनियों के शेरों में तेजी और वेश्विक संकितों का सकारात्मक रुख है ब्रोकर के अनुसार चीन अमेरिका के बीच ब्यापार बारता की चलते एशियाई बाजारों में सकारात्मक रुख देखा गया साल के कुछ दिनों में बादार के उतार चलाव ने ये साफ कर दिया है कि चुनाव तक शियर मार्केट में उतार चलाव जारी रहने वाला है Special Desk, Total News